हेलो स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स वेलकम टू माई चैनल सेल्फ्रिडिस मैं रेखा मेरी चैनल पर आपका स्वागत करते हूं मैं आपको आज निबंद लिखाने जा रही हूं तो ध्यान से देखिए गया आज का निबंद का विश्या है लड़के और लड़की में कोई भेद ना करें प्रस्तावना श्त्री और पुरुस जीवन रूपे गाड़े के दो पहिए हैं जीवन की गाड़े सुचारू रूप से चलती रहे इसके लिए दोनों पहियों अर्था श्त्री पुरुस को दोनों का सयोक और सामजिश्य जरूई है यदि इन में एक छोटा या बड़ा हुआ तो गाड़े सुचारू रूप से नहीं चल सकेगी इसी तरह समाज और देश की उनति के लिए पुरुसों की नहीं नारियों के योगदान की भी उतनी ही आवशकता है यह पुरा आप देख लीजिएगा आगे बढ़ते हैं नारी में अधिक मानुए गु पुरुस जो सुभाव सी पुरुस होता है उसमें त्याग दया ममता शेहन सिलता जैसे मानुए गुण नारी की अपेक्षब होती कम पाय जाते हैं नर्च जहां क्रोध का उतार माना जाता है वहां नारी वात्चल्य और प्रेम की जीती-जागती मूर्ति होती है इस समंद म भार्ति काल में नर्य की स्थिति प्राचीन काल में नर और नारी को संब्मान अधिकार प्राप्त थे वैदिग काल में स्त्रियू दुवारा वेद मंत्रो विचाओं शलोकों की रच्ना का उलेक मिलता है भारती में इंन्जेश पाला गारगी ऐसी ही वीदूशी स्त्रियां थी जिन्होंने पुरुष के साथ शास्त्राज कर उनके चक्के चुड़ाए थे उस काल में नारी को सहधर्मिनी ग्रह लक्ष्मी और अर्धांगनी जैसे शब्दों से विभूशित किया जाता था समाज में नारी को सम्मान की द्रिश्टी से देखा जाता था तो ये मैं आपको लिखवा रही हूँ नर और नारी में भेट न करें समानता पर निबन लिखवारी हूँ मध्यकाल में नारी के स्थिति मध्यकाल तक आते आते नारी के स्थिति में गिरावट आने लगी मुसल्मानों के आकर्मन के कारण नारी को चार दिवारे में कैद होना पड़ा मुगल काल में नारियों का सम्मान और भी छिन गया जो है परदे में रहने को विवश कर दी गई इस काल में उसे पुरुसों की दासी बनने पर विवश कर दिया गया उसके शिक्षा दिक्षा पर रोक लगा दी उसे चोले चोके तक सिबित कर दिया गया पुरुषों की दास्ता और बच्चों का पालन पोशन यह है नारी की हिस्से में रह गया नारी को अउगुणों का बंडार समझ लिया गया तुलसी जैसे महाकवी ने भी निजाने क्या देख कर लिखा ढोल गवार शुद्र पशुनारी यह सब ताडन के अधिकारी आधोनिक काल में नारी की स्थिती अंग्रेजों की शाषन की समय तक नारी की स्थिती में सुधार की बात उठने लगी सावित्री भाई फूले जैसे महिल आए आगे आई और नारी की सिख्षा में कदम बढ़ाया इसी समय राजा राम मोहन राए स्वामी दयानन महात्मा गांधी आधी ने सती प्रथा बंद करवाने संपती में अधिकार दिलाने सामाजिक सम्मान दिलाने विद्वा विवास्ति शादी की दिशा में ठोस कदम उठाए क्योंकि लोगों ने नारी की पीडा को समझा जे संकर पशायत नारी की स्थिती देखकर लिखा नारी तुम केवल श्रदा हू विश्वास रजत नग पक तल में पियो स्त्रोसी बहाकरोज जीवन के सुंदर समतल में बहुत ही अच्छी लाइन लिखी नोंने एक अन्य स्थान पर लिखा गया अबला जीवन हाई तुम्हारी यही कहानी आचल में है दूद और आखों में है पानी क्या बात है सो तंतरता की बात नारी शिक्षा की दिशा में ठोस कदम उठाए गए उनके दिकारों के लिए कानून बनाए गए शिक्षा के कारण पूरुसों के द्विश्टिकों में बदलाव आया इससी नारी की स्थिती दिनों दिन सुदरती गई वर्तमान में नारी की स्थिती पूरुसों के समान मजबूत है वह हर कद और मैं राइटर भी हूँ आपको पढ़ाने के साथ साथ मैं लिखती भी हूँ आगे बढ़ते हैं सुतंतरता के बाद नारी शिक्षा के दिश्या में ठोस कदम उठाए गए हैं उनके अधिकारों के लिए कानून बनाए गए हैं शिक्ष्या के कारण पूरुसों के दृस्त्री कौन में विदलाव आया है यसे नारी की स्तिती दिनों दिन सुधषरती गई है वरतमान में यारे के स्तिती पूरुसों के समार मजबूत है वह हर क acquainted से कंधा मिलाकर चछ रही है शिक्षा, ओंडेन, राजनेत, जसे ने चित्तर तो आप मुझे सर्च कर सकते हैं, magical roar मेरी ID का नाम है, आगे बढ़ते हैं नारी की स्थिती और पूरुस की सोच, समाज में जैसे जैसे पूरुस की सोच में बदलाव आया नारी की सिति में भी बदलावाता गया कुछ समय पूरfeit कर्णियाओं को माता पिता और समाज में बहुत समझाता था वहे भून कर्णिया, हत्यादुआरा एजनमी कर्णियाओं के बहुत से छुटकारा पा लेता था ये स्थिती सामाजिक समानता और लिंगानुपात की कारण खतरनाक होती जा रही थी पर सरकारी परियास और पुरुसों की सोच में बदलाव की कारण अब स्थिती बदल गई है लोग अब लड़कियों को बोज नहीं समझती पहले लड़कों के जनम पर खुशी मनाय जाती थी वहीं अब लड़की के जनम दिन भी धूम दाम से मनाने चान लगा है हमारे स्विधान में स्त्री पुरुस को समानता का दर्जा दिया गया है पर अब भी समाज को अपनी सोच में दारता लाने की जरूरत है उपसंहार घर परिवार समाज और राष्ट की परगती कलपना नारी के योगदान की बिना सोचना हवा हवाई बाते रह जाएंगी अब समाज को पुरुस परधान सोच में बदलाव लाते हुए महिलाओं को बराबरी का समान देना चाहिए इसके लिए लड़का लड़की एक समान की सोच पैदागर विवार में लाने की शुरुवात कर देने चाहिए जैसे के कहा जाताएगी दो अक्षर का नाम है नारी लेकिन इसके बिना सारे दुनिया है हाई बेचारी ये मैंने लिखा है तो आप मेरा लिखावा पढ़ सकते हैं मैजिकल लोर मेरी आईडी है और हाँ को लाइक कीजिए शेर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए अपना खयार रखिए और यूँ ही आगे बढ़ते रहिए पढ़ते रहिए टेक के स्टूडेंट्स